हेलो स्टूडेंट्स, सो फाइनली आज का हमारा ये राउंड वन का मैथ्स का चार दिन में से ये आखिरी दिन का लेक्चर है, ठीक है। आज हमारा चैप्टर समाप्त हो जाएगा, ठीक है। तो मैं चाहूँगा कि चैप्टर अच्छे से आपको आ, समझ में आ गया होगा और आप उसको अच्छे से नोटबुक में लिख चुके होंगे या लिख रहे होंगे। जो भी आप जितना जल्द हो सके आप एकदम रेगुलर अपने आप को रखें और अच्छे से आप अपने कार्य को आगे बढ़ाते चलें, ठीक है। तो आज का जो टॉपिक है ना वो है ऑर्डरिंग ऑफ नंबर्स, ठीक है। ऑर्डरिंग ऑफ नंबर्स में क्या होगा, जैसे कि आपको कोई भी दो नंबर दिया होगा उसको कंपेयर करो। कंपेयर करना मतलब ये देखना कि कौन सा नंबर बड़ा है कौन सा नंबर छोटा है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपको मिलेंगी। अब देखिए कुछ चीज़ें हैं रूल्स, देखिए यहाँ पर rule one, rule two, rule three दिया हुआ है। ये रूल्स जो है ना ये आपको आना चाहिए कि किसी भी दो नंबर को कंपेयर करने के लिए हमें क्या-क्या चीज़ों को दिमाग में रखना है। जैसे कि कोई भी दो नंबर हमको दे दिया और कहा गया कि भाई बताओ कि ये दो नंबर में बड़ा कौन सा है, तो हम गिनेंगे तो नहीं, ठीक है। तो हमारे पास कुछ तो रूल होना चाहिए, कोई तरीका होना चाहिए जिसके आधार पर हम ये बता सके कि कौन सा नंबर बड़ा है कौन सा नंबर छोटा है। तो देखिए यहाँ पर ना सबसे पहला रूल क्या है, the number having more digits than another is greater. यानी अगर दो नंबर कोई भी दिया गया हो ना तो सबसे पहले आप डिजिट्स को गिनो। देखिए one two three four five, यहाँ पर पांच डिजिट है, one two three four five, यहाँ पर छह डिजिट है और यहाँ पर फाइव डिजिट है। तो पहला रूल क्या बोल रहा है, अगर दोनों नंबर में से जिस नंबर में ज्यादा डिजिट्स हो ना तो ऑटोमेटिकली वो बड़ा हो जाएगा, ऑटोमेटिकली वो क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा। बात समझ में आ गई, ठीक है। Second, if the number have the same number of digits, कहने का मतलब क्या, देखो कि अगर one two three four five, इधर भी पांच डिजिट है इधर भी पांच डिजिट है, then start by comparing extreme left digit, left digit, यानी यहां से ना आप उसको कंपेयर करना शुरू करो लेफ्ट। जैसे कि देखो यहां पर सेवन है यहां पर फाइव है, अगर इन दोनों में ही डिफरेंस मिल गया ना, जैसे देखो ये सेवन है और ये फाइव है, तो सेवन हमको पता है बड़ा होता है, तो ऑटोमेटिकली अगर सेवन बड़ा है ना तो ये पूरा नंबर बड़ा हो जाएगा। तो देखो यहां पर उन लोग ने वही दिया हुआ है, ठीक है। फिर क्या बोल रहा है, if the digits on the extremely left are same, फिर से क्या बोल रहा है, अगर फिर भी वो स्टार्टिंग के फर्स्ट फर्स्ट लेटर बड़ा है ना तो कोई टेंशन नहीं, तो आप दूसरे वाले पर जाओ। देखो दूसरा क्या है, यहाँ पर सिक्स है यहाँ पर एट है, तो दूसरा भी अगर जिसका बड़ा होगा ना ऑटोमेटिकली वो नंबर बड़ा हो जाएगा। और अगर इसी तरीके से दूसरा भी सेम हो तो तीसरे पर जाओ, तीसरा भी सेम है तो फोर्थ पर जाओ। इसी तरीके से आपको देखना है जिस पोजीशन पर भी आप जाओ ना, अगर वहां पर जो भी नंबर बड़ा होगा ना ऑटोमेटिकली वो नंबर बड़ा हो जाएगा, ठीक है। देखिए एग्जाम्पल नंबर वन देख लेते हैं। Compare इन दोनों को कंपेयर करना है, यानी कौन सा नंबर बड़ा है कौन सा नंबर छोटा है। देखिए बहुत सिंपल है, पहले डिजिट्स गिनो, one two three four five six, one two three four five six, दोनों में छः छः डिजिट है, ठीक है। तो पहला वाला रूल तो फेल हो गया। अब दूसरा वाला रूल देखते हैं। दूसरा वाला रूल क्या है कि भाई एकदम एक्सट्रीम लेफ्ट, तो यहाँ पर भी थ्री है, यहाँ पर भी थ्री है, तो वो वाला रूल भी यहाँ पर सेटिस्फाई नहीं हो रहा है, जिसकी मदद से हम ये बता सके कि कौन सा नंबर बड़ा है कौन सा नंबर छोटा है, ठीक है। अब बात आती है ना उसके अगले वाले नंबर को देखो, तो ये कौन सा नंबर है, सिक्स, ये कौन सा नंबर है, एट। अगर सिक्स से एट बड़ा है ना, that means ये पूरा नंबर बड़ा ही होगा। तो इसका आंसर क्या है मालूम है, three six two five nine two three eight seven six three four, ये इसका फेस इस तरफ ओपन होगा। आई बात समझ में? सिमिलरली एग्जांपल नंबर टू में भी देखिए, इन दोनों में कंपैरिजन करना है। देखिए one two three four five six, one two three four five six, दोनों में छः छः डिजिट है। अगर छः छः डिजिट है ना, तो अब मेरा क्या होगा मालूम है, मुझे एक्सट्रीम लेफ्ट देखो यहाँ पर भी सेवन है, यहाँ पर भी सेवन है, ठीक है, इससे भी हमको हेल्प नहीं मिल रही है। इसमें एट है, ये भी एट है, ये भी एट है, ये भी एट है, ये भी टू है, ये भी टू है। देखो यहाँ तक तो सब कुछ सेम है। तो अब हमको क्या करना, तो हमको आगे बढ़ना है। अब यहाँ पर क्या है, थ्री है, यहाँ पर क्या है, जीरो है। थ्री जीरो से बड़ा होता है ना, तो ऑटोमेटिकली ये नंबर बड़ा होगा। देख लो ये नंबर बड़ा होगा, यही टेक्निक है और ये बहुत ही सिंपल सी चीज है। और इसी के आधार पर अभी जो नेक्स्ट टॉपिक आने वाला है ना, numbers in ascending and descending order, इसके अंदर अगर आप इस टेक्निक से करोगे ना तो आपको ये ईजी पड़ेगा और आप अच्छे से अच्छे समय में कर पाओगे और आपको मजा भी आएगा, राइट। जैसे कि देखो एग्जाम्पल नंबर वन में क्या दिया हुआ है, इन पांच चार नंबरों में ना इसको डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है। डिसेंडिंग ऑर्डर मतलब क्या हो गया पता चला आपको, बड़े से छोटा। तो देखो इसमें सबसे बड़ा कौन सा है, तो सबसे पहले डिजिट्स गिनो। देखो one two three four five, यहां पर पांच डिजिट है, यहां पर भी पांच डिजिट है, यहां पर भी पांच डिजिट है, बट यहां पर देखो छह डिजिट है। तो इसमें सबसे ज्यादा डिजिट्स किसके पास है, इसके पास है ना, तो सबसे बड़ा ये है। इसके लिए देखो यहां पर सबसे पहले उसको लिखा गया है। फिर देखो, फिर ये सारे पांच पांच डिजिट वाले हैं ना, एग्जैक्टली अब ये पांच पांच डिजिट वाले हैं ना, तो इन पांच पांच डिजिट वालों में ना हमें देखना क्या, फर्स्ट नंबर को देखना है। और फर्स्ट नंबर में देखो सिक्स वाला सबसे बड़ा हो गया ना, तो उसको सेकंड नंबर पे लिखा है। फिर फाइव वाला सबसे बड़ा है तो उसको यहां लिखा गया है। फिर फोर वाला तो ऑटोमेटिकली सबसे छोटा हो ही गया, तो उसको यहां पर लिखा गया है। Similarly ascending order, ascending order मतलब होता है छोटे से बड़ा। तो देखो यही कंसेप्ट, पहले डिजिट्स को गिनो, one two three four five six, यहां पर भी छह डिजिट है, यहां पर भी छह डिजिट है, यहां पर भी छह डिजिट है, यहां पर भी छह डिजिट है। मतलब ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है। अब हमको क्या करना है, सारे डिजिट्स के सबसे पहले वाले नंबर देखो, तो सबसे पहला वाला नंबर कौन सा सबसे छोटा है, ये। तो देखो सबसे पहले इसको लिखा गया है, फिर इसको लिखा गया है, फिर इसको लिखा गया है और फिर इसको लिखा गया है। इतने सारे को गिनने की जरूरत ही नहीं है बच्चों, ठीक है। अगर आप सबको देखने जाओगे ना तो इतने बड़े बड़े नंबर से आप सोचोगे अरे यार मैं कैसे इसको कर सकता हूं, तो लॉजिक है इसके और ये लॉजिक ही आपको यूज करना है। पेरेंट्स से लॉजिक बच्चों को समझाना, ठीक है। वो थोड़े छोटे हैं, अगर समझ में आ जाए तो वेल एंड गुड, नहीं तो ये आपकी भी जिम्मेदारी बनती है, ठीक है।
अब देखिए यहाँ पर है ना फॉर्मेशन ऑफ नंबर करके एक नया टॉपिक है। इसमें क्या है ना, आपको अलग अलग डिजिट्स दिए होंगे, डिफरेंट डिफरेंट डिजिट्स दिए होंगे, उनकी मदद से आपको ना लार्जेस्ट या स्मॉलेस्ट नंबर बनाना है। तो देखो सबसे पहले ये नंबर दिए हुए हैं, कौन से नंबर है? Three four seven six eight. Question क्या पूछा गया? फॉर्म द लार्जेस्ट नंबर, मतलब इसकी मदद से, इन सभी डिजिट्स की मदद से ना आपको एक सबसे बड़ा नंबर बनाना है। तो इसमें सबसे बड़ा नंबर कैसे बनेगा? देखो इसमें सबसे बड़ा कौन सा? एट, तो एट को पहले लिख लो। फिर कौन सा नंबर है? सेवन, सेवन को बाद में लिखो। फिर उससे जस्ट छोटा कौन सा है? तो सिक्स, फिर फोर, फिर थ्री। तो ये आपका बन गया सबसे लार्जेस्ट नंबर। आई बात समझ में? तो एकदम ईजी है। अब ये देखो, write the smallest and the greatest six digit number with the digit. देखो कौन कौन सी डिजिट है अपने पास? थ्री है, एट है, जीरो है, फोर है, टू है और सेवन है। ये फोर है। हाँ? अब क्वेश्चन क्या पूछा है कि सबसे पहले तो इनको लेकर ना आपको सबसे बड़ा छह डिजिट का नंबर बनाना है। तो उसका आंसर आप बता सकते हो क्या होगा? मैं यहां लिखता हूं सबसे बड़ा, ठीक है। तो इनमें देखो सबसे बड़ा कौन सा है? तो सबसे बड़ा एट है, तो एट को लिखो। फिर क्या आ रहा है? सेवन आ रहा है। फिर क्या आ रहा है? फोर आ रहा है। फिर क्या आ रहा है? थ्री है। फिर क्या है? टू है। फिर क्या है? जीरो है। तो ये ना इन छह डिजिट्स को यूज करके सबसे बड़ा, सबसे बड़ा सिक्स डिजिट का नंबर है, यानी ग्रेटेस्ट, राइट। अब क्वेश्चन ये है ना कि स्मॉलेस्ट बनाकर दिखाओ। अब एक चीज मैं आपको बता दूं बच्चों, बहुत ही ध्यान से सुनना, जब भी आपको कोई भी नंबर दिया हो ना डिजिट्स, उसमें जीरो हो ना, तो आप ये सोचोगे यार सबसे छोटा तो जीरो है तो जीरो से शुरू करूं। नहीं, अगर आपने जीरो से शुरू किया ना तो वो आपका छह डिजिट का नंबर ही नहीं बनेगा, वो ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा, पांच डिजिट का नंबर हो जाएगा। क्योंकि जब स्टार्टिंग में किसी भी नंबर के स्टार्टिंग में जीरो होता है ना, तो वो जीरो की वैल्यू नहीं होती है। वो जीरो की वैल्यू किसी भी एक नंबर के बाद लिखोगे ना तभी वैल्यू होती है। तो अगर बच्चों, अगर आपने इसको इस तरीके से लिखा ना, सबसे छोटा जीरो लिखा, फिर टू लिखा, फिर थ्री लिखा, फिर फोर, फिर सेवन, फिर एट, तो ये गलत है। इसका सही आंसर क्या है, इनके जीरो के बाद जो जस्ट बड़ा नंबर है ना उसको पहले लिखो, उसके बाद तुरंत जीरो लिखो, फिर थ्री लिखो, फिर फोर लिखो, फिर सेवन लिखो, फिर एट लिखो, और यही तरीका, यही आपका स्मॉलेस्ट नंबर बनता है। आया समझ में? ओके। अब देखो एग्जाम्पल नंबर थ्री क्या बोल रहा है, write the smallest and the greatest six digit number using the digit four eight two and two twice. यानी फोर को, एट को, टू को ना ट्वाइस यूज कर सकते हो। ट्वाइस का मतलब होता है दो दो बार यूज कर सकते हो। तो इन तीन डिजिट को दो दो बार यूज करके ना आपको सिक्स डिजिट का सबसे ग्रेटेस्ट नंबर भी बनाना है और स्मॉलेस्ट नंबर भी बनाना है। डेफिनेटली देखो इन तीनों में ना सबसे बड़ा कौन सा एट है, उसके बाद कौन सा नंबर आता है फोर, और उसके बाद कौन सा नंबर आता है टू। अगर मुझे हर एक नंबर को दो दो बार यूज करना है ना तो एट को भी दो बार यूज कर लो, फोर को भी दो बार यूज कर लो और टू टू को भी दो दो बार यूज कर लो, ठीक है। तो ये आपका ग्रेटेस्ट नंबर बन गया। और यही काम अगर स्मॉलेस्ट में करना है तो टू को दो बार यूज कर लो, फोर को दो बार यूज कर लो और एट को भी दो बार यूज कर लो। आई बात समझ में?
बच्चों एक्सरसाइज 1.7 देखते हैं। देखिए पुट दिस और दिस और equal to in the boxes to make the number sentences true. अब दिमाग लगाओ, इन दोनों के बीच में आपको यूज करना है कौन सा। अब देखो मैं एक आपके लिए करके देता हूं। देखो 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, यहां भी 6 डिजिट है, यहां भी 6 डिजिट है, ठीक है। तो जब दोनों तरफ 6 डिजिट होता है ना, तो हम पता नहीं कर पाएंगे किसकी तरफ हम लोग ये ओपन करें। तो हम लोग फर्स्ट डिजिट देखेंगे, ये भी, ये भी सेम है, 5 भी सेम है, 1 भी सेम है, 3 भी सेम है, 7 भी सेम है, 6 भी सेम है। अगर सारे डिजिट सेम है ना, तो यहाँ पर इक्वल टू का साइन आएगा, ठीक है। अभी सेकंड करके देखता हूँ, यहाँ पर भी 6 डिजिट है, यहाँ पर भी 6 डिजिट है। उसके बाद हमको क्या देखना है, फर्स्ट डिजिट, ये 2 है, ये 1 है। 2 और 1 में बड़ा कौन है, तो 2 बड़ा है, तो हम लोग इसको, इसका फेस इस तरफ ओपन कर देंगे। हमें दूसरे डिजिट्स को देखने की जरूरत ही नहीं है। आई बात समझ में? देखो एक बार फोर्थ भी करके दिखाता हूं। 4 6 0 1 0 1, 4 6 1 0 0 1। तो देखो इसमें क्या है कि यहां पर भी 6 डिजिट है, यहां पर भी 6 डिजिट है, तो ये 4 4 हो गया, फिर 6 6 हो गया, फिर यहां पर 0 है और यहां पर 1 है। तो 0 और 1 में बड़ा कौन है, तो 1 बड़ा है ना, तो ये इस तरफ चला जाएगा। आई बात समझ में? उसी तरीके से अब देखो असेंडिंग ऑर्डर, असेंडिंग ऑर्डर मतलब छोटे से बड़ा, छोटे से बड़ा, यानी नीचे से ऊपर की तरफ जाना। और डिसेंडिंग में क्या है कि ऊपर से नीचे आना, ऊपर से नीचे आना, यानी बड़े से छोटा। अब वो टेक्निक आपको पता ही है और आप कर भी सकते हो आसानी से। डिजिट्स देख लो, फिर उसके बाद सिर्फ फर्स्ट लेटर देखो, फर्स्ट लेटर से पता चलता तो ठीक है, नहीं तो सेकंड लेटर भी देखो। जैसे कि देखो इसमें आपको बता दूं, इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन है, यहाँ पर भी 6 डिजिट है, यहाँ पर भी 6, यहाँ पर भी 6, यहाँ पर भी 6, यहाँ पर भी 6, लेकिन इसमें ना सबसे छोटा कौन सा है, देखो शुरुआत 2 2 2, ये दोनों तो ठीक है, इन तीनों से तो बड़े ही हैं क्योंकि यहाँ पर 4 है और यहाँ पर 5 है, लेकिन अब इन तीनों में सबसे छोटा कौन है ना, वो सेकंड डिजिट देखने के बाद पता चलेगा। तो सेकंड डिजिट देखने के बाद इधर 3 वाला सबसे छोटा है, उसके बाद ये आता है, उसके बाद ये आता है, ठीक है, क्योंकि इसका सेकंड डिजिट क्या है, 8 है। और उसी तरीके से आपको रिप्लेस करना है। आई बच्चा, आई बात समझ में? सेम चीज डिसेंडिंग, डिसेंडिंग ऑर्डर में भी आपको करना है। अब देखो D, form the greatest number by rearranging all the digits of the following number. अब ग्रेटेस्ट नंबर बनाना है, मतलब इनको इस्तेमाल करके ना सबसे बड़ा नंबर। तो देखो कुछ नहीं करना, सबसे सिंपल है। इसमें सबसे बड़ा नंबर कौन है, 9, फिर 8, फिर 7, फिर 6, फिर 5, फिर 0। बस यही आपको लिखना है। वही सेम चीज यहां पर भी करना है। और इसमें भी याद रखना स्मॉलेस्ट नंबर बनाना है। देखो यहां पर भी 0 है, यहां पर भी 0 है, तो थोड़ा सा दिमाग लगाकर काम करना, क्योंकि जोश जोश में आकर ना 0 को पहले मत लिख देना, क्योंकि अगर आपने 0 लिखा ना तो ये एक डिजिट आप खो दे रहे हो, राइट। तो इसकी शुरुआत किससे होगी, 1 से होगी, फिर 0 लिखना, फिर 3, फिर 6, फिर 7, फिर 8। आई बात समझ में? तो इसी तरीके से कार्य होने वाला है।
अब write the smallest and the greatest four digit number by using the digit this only once. अब इन चारों को यूज करके सबसे स्मॉलेस्ट और ग्रेटेस्ट, तो स्मॉलेस्ट तो देखो, स्मॉलेस्ट की जहां मैं बात करता हूं ना, तो सबसे पहले नंबर आएगा टू, फिर फोर, फिर फाइव, फिर नाइन। और ग्रेटेस्ट की बात करूंगा ना तो ये आपको पता है, मुझसे बेहतर पता है आपको कि नाइन, फिर फाइव, फिर फोर, फिर टू। देखो बहुत ही ईजी है, बहुत ही ईजी है, राइट। अब जी की देखो, write the greatest and the smallest six digit number by using the following digit only once, ये आप खुद ही कर लो, ठीक है। Write the smallest three digit number, मतलब इसमें क्या करना है मैं फिर से बता देता हूँ। इनको यूज करके एक बार ग्रेटेस्ट नंबर ही बनाना है और एक बार स्मॉलेस्ट नंबर ही बनाना है, फिर इसको भी यूज करके एक बार ग्रेटेस्ट बनाना है और एक बार स्मॉलेस्ट बनाना है। एच वाला देखो, write the smallest three digit number using the digit four and six repeating six two times, यानी फोर और सिक्स को है ना इस्तेमाल करना है और तीन डिजिट नंबर बनाना है, वो भी स्मॉलेस्ट, लेकिन सिक्स को दो बार आप यूज कर सकते हो। तो अगर स्मॉलेस्ट बनाना है ना मुझे स्मॉलेस्ट, तो फोर और सिक्स में छोटा कौन सा है, फोर। अब सिक्स को दो बार यूज करना है तो सिक्स को यहां लिख दो, खत्म, ये आंसर है आपका। सेकंड क्या बोल रहा है, write the smallest three digit number using the digit zero and three repeating three two times. अब स्मॉलेस्ट बनाना है तो बहुत अच्छा सवाल है, इसमें आप जोश जोश में आकर थ्री थ्री जीरो मत लिख देना, इसमें क्या आएगा थ्री जीरो थ्री। आई बात समझ में, ये वो सबसे स्मॉलेस्ट नंबर है, राइट। अगर थ्री थ्री जीरो लिखा तो वो तो ग्रेटेस्ट, वो तो ग्रेटेस्ट नंबर बन जाएगा। आई बात समझ में। Similarly write the smallest four digit number using digits three eight four repeating four two times. अब मुझे फिर से स्मॉलेस्ट बनाना है ना, तो देखो थ्री सबसे छोटा है लिख दो, फोर को दो बार यूज करना है ना तो फोर को दो बार यूज कर लो क्योंकि दोनों फोर एट से छोटे हैं, तो ये आपका आंसर है, राइट। अब ये देखिए आई वाला जो क्वेश्चन है ना, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है और थोड़ा दिमाग वाला है, मतलब इसका लेवल थोड़ा बड़ा है कंपेरेटिवली, अभी तक जो किया ना उनसे काफी बड़ा लेवल है। इसमें क्या पूछ रहा है, write the smallest five digit number, यानी फाइव डिजिट नंबर का आपको एक नंबर ढूंढना है, ठीक है। यहाँ पर भी फाइव डिजिट का ही नंबर ढूंढना है, यहाँ पर भी फाइव डिजिट का ही नंबर ढूंढना है, लेकिन कंडीशन क्या दिया हो, only two different digits with four in the ten thousand place, four in the ten thousand place, यानी four in the ten thousand place. अब क्या बोल रहा है, ओनली टू डिफरेंट डिजिट्स। अब जो दो डिजिट यूज करेंगे वो दो ही होने चाहिए और दो ही अलग अलग होने चाहिए, यानी यहाँ पर जीरो जीरो आएगा और यहाँ पर वन वन आएगा। पूछो क्यों, क्योंकि इन लोग ने क्या बोला, फोर तो टेन थाउजेंड की प्लेस पर होना ही होना चाहिए और साथ में ना टू डिफरेंट डिजिट्स ही यूज करने हैं। तो टू डिफरेंट डिजिट्स यानी मैंने वन और जीरो को यूज कर लिया, और वन और जीरो अगर होंगे ना तो जीरो जीरो पहले लिखना पड़ेगा क्योंकि वन वन से छोटा है, क्योंकि मुझे स्मॉलेस्ट बनाना है, तो ये फाइव डिजिट्स नंबर बन रहा है। अब ऑल डिफरेंट डिजिट्स, अगर सारे के सारे डिजिट्स अलग होंगे ना तो शुरुआत किससे होगी, वन से होगी, फिर क्या आएगा जीरो, फिर टू, थ्री फोर देखो ये सारे डिजिट्स डिफरेंट है, ठीक है। अब three different digits with five in the tens place, five in the tens place मतलब यहाँ पर आ गया। अब क्या बोल रहा है, थ्री डिफरेंट डिजिट्स। अब मुझे बताओ कैसे करेंगे, इसमें थ्री डिफरेंट डिजिट्स है तो आ, यहाँ पर आप वन ले सकते हो, यहाँ पर आप जीरो ले सकते हो, ठीक है। अब five in the tens place बोला है ना, देखिए यहाँ पर है ना <clears throat> three different digits with five in the tens place, यानी इसमें तीन ही डिफरेंट डिजिट्स होने चाहिए। तो फाइव, तीन में से एक फाइव तो आ ही गया, अब हमने वन ले लिया, अब छोटे के लिए हमको जीरो जीरो ही पुट करना पड़ेगा। आई बस समझ में। देखिए एक छोटी सी चीज मैं शायद यहाँ पर मिस्टेक कर गया हूँ, only two different digits with four in the ten thousand place, मतलब कि हमें ना दो ही डिफरेंट डिजिट यूज करना और वो दो डिफरेंट डिजिट्स में से ना फोर को तो फिक्स करना ही करना है, तो यहाँ पर शायद वन वन नहीं आएगा बल्कि जीरो जीरो ही आएगा, क्योंकि ये फाइव डिजिट का ऐसा स्मॉलेस्ट नंबर है जिसमें सिर्फ दो ही डिजिट यूज करना है। तो हमने कौन सी दो डिजिट यूज की, फोर एंड जीरो, ठीक है। तो ये थोड़ा करेक्शन है, मैंने आपको पहले कुछ और तरीके से समझा दिया था, बट यहाँ पर मैं करेक्शन उसको कर रहा हूं, ठीक है बेटा, ओके। देखिए J write the predecessor and successor of the following number. Predecessor मतलब क्या, इससे जस्ट पहले वाला, तो मैं एक आपके लिए कर देता हूं, two nine two five six seven, ये वर्ड याद रखना है प्रीडिसेसर, और सक्सेसर मतलब इसके जस्ट बाद वाला, यानी two nine two five six nine. तो इसी तरीके से आपको ये तीन भी कर लेने हैं। और देखो find the pattern and then fill in the blanks. अब पैटर्न बहुत ध्यान से देखना, देखो इसमें, इसमें और इसमें कौन सा नंबर बार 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 बदल रहा है उस पर फोकस करना। देखो इसमें सारे नंबर सेम है, सिर्फ ये सेवन बदला, सेवन बदल कर क्या हुआ, एट हो गया, एट बदल कर क्या हो गया, नाइन हो गया। अब ये देखो, या तो आप इस तरीके से देखो या तो कैसे देखोगे, थर्टी सेवन था तो थर्टी एट हो गया और थर्टी नाइन हो गया, तो अगला क्या होना चाहिए, फोर्टी होना चाहिए, फिर फोर्टी वन होना चाहिए, फिर फोर्टी टू होना चाहिए। सिमिलरली अब देखो यहाँ पर जो बेटा ये पैटर्न आपको ध्यान से देखना है, जैसे इसमें देखो ये कैसा हो रहा है, forty nine, forty eight, forty seven, तो इसके बाद क्या आएगा फोर्टी सिक्स, यानी six four six nine eight zero, six four five nine eight zero, और इसी तरीके से आपको चलते जाना है। ये आपको मैं अपने मर्जी से करने के लिए दे रहा हूँ, तो भी हेल्प कर दूंगा। जैसे देखो यहाँ पर ट्वेंटी फोर मतलब थर्टी फोर, फोर्टी फोर, तो सिंपली यहाँ पर क्या आएगा nine five five six five five, और उसी तरीके से आगे बढ़ना है। एल क्या बोल रहा है, write the following numbers in the descending order from, यहाँ से यहाँ तक पूरा डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखना है, मतलब बड़े से छोटा। जैसे four forty two thousand fifty है ना, तो पूरा नीचे ऊपर से नीचे की तरफ जाओ, इसमें भी सेम तरीके से, और इसमें छोटे से मतलब छोटे से ऊपर तक, मतलब ये अठारह नंबर लिखने हैं पूरे के पूरे, ठीक है।
स्टूडेंट्स, अब जो नेक्स्ट टॉपिक है ना वो एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, वो टॉपिक है राउंड ऑफ के regarding, rounding off, rounding off. अब राउंडिंग ऑफ में क्या होता है, इसमें ये लोग एक्चुअली क्वेश्चन कैसे पूछते हैं, round off to the nearest, to the nearest 10, फिर सिमिलरली टू द नियरेस्ट 100, और ऐसे ही टू द नियरेस्ट 1000। इसका कंसेप्ट बहुत ही ईजी है। समझ लो अगर कोई भी एक नंबर दिया है 562 दिया हुआ है, राइट। अब क्वेश्चन पूछा है find rounding off to the nearest tens. Tens यानी टेंस वाले डिजिट को राउंड ऑफ करना है, ठीक है। अगर मुझे इस डिजिट को राउंड ऑफ करना है ना तो इसमें या तो ये 6 ही रहेगा या तो ये 7 हो जाएगा, और वो, वो 6 रहेगा या 7 हो जाएगा, उसके लिए ना हमें इसको देखना बहुत जरूरी है। देखो अगर ये वाला नंबर 5 और 5 से बड़ा होगा ना, 5 और 5 से बड़ा होगा ना, तो इसमें 1 प्लस करना है और इसको 0 कर देना है। तो आंसर समझ लो, अभी देखो इसमें ये 5 से छोटा है, ठीक है, जब ये 5 से छोटा होगा ना तो इसका आंसर आएगा 560। अब देखो अगर यही सेम चीज इस तरीके से होता ना, देखो ये 7 है, नियरेस्ट 10 पे मेरे को राउंड ऑफ करना है, तो ये 7 है, अगर ये 7 है ना तो क्या करना है मालूम है, 5 से बड़ा है ये एग्जैक्टली, तो इसका आंसर हो जाएगा 570। ये तो हमेशा 0 ही होने वाला है, जिस डिजिट पे हमको राउंड ऑफ करना उसके बाद के सारे डिजिट 0 ही रहने वाले हैं, बस सिर्फ फर्क ये है कि ये वाला डिजिट में प्लस वन होगा या नहीं होगा। प्लस वन कब होगा, जब बाजू वाला डिजिट 5 और 5 से बड़ा होना तभी। आई बात समझ में? ये तरीके से आपको वर्कआउट करना है। समझ लो एक और नंबर ले लिया 7862, ठीक है, क्वेश्चन है नियरेस्ट 100 पे राउंड ऑफ करो, तो 100 डिजिट पे मतलब 8, इसको मुझे राउंड ऑफ करना है। इसको राउंड ऑफ करने के लिए मुझे इसको देखना जरूरी है। अगर ये 5 और 5 से बड़ा है, ये 5 और 5 से बड़ा है, दैट मीन्स बाजू वाले में 1 प्लस हो जाएगा और ये दोनों 0 0 हो जाएँगे, राइट। और अगर ये कुछ इस तरीके से होता, ठीक है, इसको मुझे राउंड ऑफ करना है नियरेस्ट 100, तो मुझे ये वाले डिजिट को देखना है। अब ये डिजिट 5 से छोटा है ना, तो इसका आंसर सिर्फ 7800 रहेगा। इस तरीके से आपको सम्स को करना है। बच्चों एक्सरसाइज 1.8 आप देखो, round off each of the following to the nearest 10। Nearest 10 मतलब आपको ना इसको राउंड ऑफ करना है, 8 को राउंड ऑफ करना है, लेकिन इसको राउंड ऑफ करने के लिए आपको 4 को देखना है। अब देखो 4 जो है ना वो 5 से बड़ा है कि छोटा है? छोटा है ना, तो इसमें मालूम क्या होगा, इसमें कुछ भी प्लस नहीं होगा और ये बाजू वाला क्या हो जाएगा, 0। ये 7 5 है, ये 5 देखो इसको राउंड ऑफ करने के लिए मुझे देखना किसको है, 5 को है। तो जब 5 को मैं देखूँगा तो 5 और 5 से बड़ा है, तो यानी इसमें 80 होगा। अगर यहाँ पर 5 आ जाए और 5 से बड़ा आ जाए ना तो ऑटोमेटिकली ये बड़ा हो जाता है, यानी 7 वाला जो नंबर है ना वो 1 प्लस होकर 8 हो जाएगा और बाजू वाला डिजिट 0। अब इसका आप बता सकते हो क्या होगा, इसका 80 होगा। क्यों? क्योंकि ये 3 जो है ना वो 5 से छोटा है। अब देखो इसमें ये 1 है, मुझे टेंस डिजिट यानी वन को राउंड ऑफ़ करना है। वन के बाजू में नाइन है, नाइन बड़ा है ना तो देखो फोर तो वैसे ही रहेगा, वन बन जाएगा टू और वो बन जाएगा ज़ीरो क्योंकि ये नाइन है। सिमिलरली आपको यहाँ देखना है, यहाँ यहाँ यहाँ, उसी तरीके से आपको वर्कआउट करना है। हर को इसमें ही राउंड ऑफ़ करना है क्योंकि नियरेस्ट टेंस बोला है। नियरेस्ट टेंस मतलब टेंस डिजिट के टेंस की जो पोजीशन है ना, उसको मुझे राउंड ऑफ़ करना है। और उसको राउंड ऑफ़ करने के लिए मेरे को उसके बाजू वाले डिजिट को देखना ज़रूरी है। अगर उसका बाजू वाला डिजिट फाइव से छोटा है, यानी वन टू थ्री फोर में से कोई भी एक नंबर है ना तो राउंड ऑफ़ हो तो होएगा तो सही, लेकिन प्लस नहीं होगा उसमें, वो डिजिट सेम रहेगा। जैसे कि देखो, ये इसका आंसर क्या मालूम है? एट ज़ीरो नाइन ज़ीरो हो जाएगा। पूछो क्यों? क्योंकि बाजू में क्या फाइव है। इसमें क्या हो जाएगा? One two five eight zero हो जाएगा, क्योंकि बाजू में क्या एट है। तो ये एट है ना तो इसकी वजह से यहाँ पर एक प्लस हो जाएगा। सेम चीज़ इसमें नाइन एट ज़ीरो इसमें भी सिक्स अब देखो, ये बहुत अच्छी चीज़ है। अगर ये ये सबसे इंपॉर्टेंट सम है, क्योंकि देखो ये नाइन है राइट अगर ये नाइन टेन बनेगा तो इसकी जगह पर ज़ीरो लिखकर कैरी फॉरवर्ड वन करके थ्री यहाँ पे लगाएँगे और सिक्सटी थ्री इस तरीके से ये आंसर आएगा, ठीक है? सिक्सटी थ्री हंड्रेड यानी six thousand three hundred. Similarly nearest hundred यानी मुझे इसको राउंड ऑफ़ करना है तो मुझे देखना है ये वाली पोजीशन को है। सिक्स बड़ा है ना फाइव और फाइव से तो इसका आंसर आएगा टू हंड्रेड। देखो अभी इसमें इसको राउंड ऑफ़ करना है तो वन छोटा है ना तो इसका आंसर सिर्फ़ एट हंड्रेड ही आएगा तो ये नाइन नहीं बनेगा। देखो ये सिक्स है ना, बाजू वाला फाइव से छोटा है ना तो ये सिक्स हंड्रेड ही रहेगा। देखो इसमें भी ना मुझे फाइव को राउंड ऑफ़ करना है तो बाजू वाले को टू को देखो, टू छोटा है ना तो इसमें फाइव वैसे रहेगा और बाजू वाले दोनों ज़ीरो हो जाएँगे। नियरेस्ट थाउज़ेंड मतलब सिक्स को देखना है, इसको राउंड ऑफ़ करना है, तो मुझे इसको देखने के लिए थ्री की ज़रूरत है। थ्री फाइव से छोटा है ना तो ये सिक्स थाउज़ेंड हो जाएगा। सिमिलरली आपको उसी तरीके से करना है। देखो इसमें इसको राउंड ऑफ़ करने के लिए मेरे को इसको देखना है। अभी नाइन है तो नाइन फाइव से बड़ा है ना तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ज़ीरो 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 तो हो जाएगा, लेकिन ये सिक्स क्या हो जाएगा, सेवन हो जाएगा। और इसी तरीके से आपको करना है, ठीक है। ये आप खुद करना, नहीं आए तो भी कोई टेंशन नहीं है, ठीक है, इसको आप छोड़ सकते हो। यहाँ पर अपना एक्सरसाइज खत्म होता है और मैं चाहूँगा कि आप इसको बहुत ही अच्छे तरीके से अपने नोटबुक में लिखना बच्चों, ठीक है। टेक्स्ट बुक में तो मैंने आपको समझाने के लिए कर दिया, लेकिन हर एक सम को आप अपनी नोटबुक में करना। जो भी नहीं आता तो आप फ्री, मुझे फ्रीली होकर कॉल करना और मैं आपको आगे हेल्प करूँगा, ठीक है। चलिए, थैंक यू.